नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल एवरिटिंग विदर्शना में आसा करती हूं आप सभी अच्छे से होंगे और अच्छे सारे वीडियो को देखकर पढ़ रहे होंगे तो चलिए अब एक नया वीडियो स्टार्ट करते हैं और यह हमारा इनिस्टीश् इपनिशन के बच्चों को यह वीडियो देखना बहुत जरूरी है क्योंकि यह सब ही मेडिकल स्टुडेंट्स के लिए बहुत जरूरी है जो कि ओटी में काम करते हैं और उनको औक्सीजन और नाइट्रस औकसाइड के बारे में तो जानना ही होगा तो चलिए हम लोग स्ट प्रच trivia दर्लेश कैसा है इसा कोई भी कलर नहीं होता और कोई भी महक नहीं होता श्मेल नहीं होता औकसीजन के बाच इन्द knows बर्च ए लिए इनशा को प्रोशिडर के लिए बहुत ही important क्यार्बटनेट यह हमारेLग को हमारे जीवन के लिए बहुत जादा ही ज़रूरी हो सिलिंडर का कीओ užगा ऊपर का स्योल्डर है रङए को कुरा बड़ी जो है वह ब्लैक होगा साहीं दर गमनलीबऑनम स्टील की किसके तो मॉलीबडनम स्टील के इसके बाद सीश्या मसीन मेरे जो सेलिंडर आटेज़ होते हैं गमिल्ली टाइप सेलिंडर से अचाइज यह सारे जो points इसमें हैं वो सारे बहुत important हैं वो सारे आप अपने दिमाग में fit कर लीजिए अब हम लोग समझेंगे E-type और S-type cylinder के बारे में ठीक है या ऑक्सिजन cylinder pressure यानि E-type cylinder में pressure 2000 PSI या 2000 PSI pounds per square inch होता है और kg में कहें तो 137 kg per centimeter E-type cylinder में mainly 660 L oxygen भर सकते हैं ठीक है इसका quantity देखे तो 660 L होता है E-type का और H-type का देखें तो pressure वही होगा 2000 PSI लेकिन उसमें 6900 L oxygen store किया जा सकता है तो E-type में 660 और H-type में 6900 critical temperature देखें तो minus 119 degree Celsius यानि 119 degree Celsius क्या होता है critical temperature होता है oxygen का minus 119 degree Celsius यानि critical temperature ऐसा temperature होता है जिसमें अगर कोई भी गैस अगर liquid में है तो वह liquid में ही रहेगा जब तक कि वह temperature change नहीं हो ठीक है यानि उस टेंपरेचर तक यानि ऐसा टेंपरेचर जिस पर कि हमारा जो है liquid या फिर गैस वह अपने form में रहे वह अपने state ना चेंज करें वह हमारा critical temperature होता है अब अगर हम oxygen का use देखें उप्योग देखें तो मेली यानिस्टीश्या के टाइम में nitrogen oxide के साथ oxygen को deliver किया जाता है तो उस time oxygen की कमी हो रही है तो उस time oxygen delivery किया जाएगा इसके बाद आगर हम लोग देखें side effects of oxygen थो oxygen administration under high pressure is irritant to the lungs may lead to lung fibrosis यानिकी इसके side डिफेक्ट में क्या है कि अगर कोई भी चीज की अति हो जाती है कोई भी खाना भी अगर ज्यादा खाले तो उसे दिक्कत होने लगेंगी उसी तरह से ऑक्सीजन भी अगर ज्यादा दिया जाए ज्यादा प्रेशर में तो वह इरिटीशन कॉज कर देगा हमारे फेफडों में यानि हमारे फेफडों में दिक्कत करेगा और हो सकता है लंग फाइब्रोसिस हो जाए ठीक है अक्सिजन पॉइजनिंग में अकर वेन इडिज एडिस्टरट फो लॉंगर पीरियड अंडर हाई प्रेसर और हाई प्रेसर में अगर जादा समय तक के लिए ऑक्सिजन को दिया जाए किसी पेसेंट को डिलीवर किया जाए तो उस पेसेंट को पॉइजनिंग हो जाएगी ऑक्सिजन पॉइजनिंग ठीक है अब अगर हम लोग देखें, contraindication क्या होता है, contraindication यानि किस patient को oxygen deliver नहीं किया जा सकता है, ठीक है, तो respiratory acidosis is a relative contraindication, यानि respiratory acidosis यानि जिसके body में carbon dioxide की मातरा ज्यादा हो गई है, यानि कि CO2 जो है वो body में बहुत ज्यादा accumulate हो गया है, बहार नहीं निकल पा रहा है, ठीक है, त लेबल पर बहुत ज्यादा acidity हो गया है, बाड़ी में CO2 ज्यादा है, बाड़ी में carbon dioxide, तो उस case में क्या होता है, हमारे respiration में दिक्कत होगा, तो respiratory acidosis के दिक्कत के कारण, हम लोग oxygen in patient को deliver नहीं करते हैं, तो respiratory acidosis क्या है, तो ये एक ऐसा disease है, तो ऐसी दिक्कत है, जिसमें carbon dioxide हमारे सरीर में बढ़ जाता है, यही mainly हमारा respiratory acidosis कहलाता है, इसके बाद next हमारा है nitrous oxide, जिसे कि हम लोग laughing gas के नाम से भी जानते हैं, यह जो होता है colorless होता है, तेस्टलेस होता है, यानि इसका कोई भी color नहीं होता है, किसी भी रंग का नहीं होता है, और इसका जो taste है, व muscle relaxants and energesics यानि, oxygen के साथ में दिया जाता है, इनस्थिया के time में, और muscle relaxant के साथ और energetic के साथ दिया जाएगा, यानि के patient को अगर general anesthesia deliver किया जा रहा है, तो उस time में oxygen के साथ में lama nitrogen賽 को दिया जाता है, और उसी time में जब लोग यह deliver करेंगा तो muscle relaxant और energetic भी देते हैं, तो मजल्रेलेउक्सिंट में आपका वैक्यॉरोणियॉम फेंटा हो गया ठीक है सॉरी मुसल्रेउक्सिंट में आपका रीक्सिंट अर्वैक्युरोणियॉम हो गया और नल जैसे ृशिधन existing फ्रंटा माँना जाता है है जैसे हुनी ऑक्सीजन का कौंटिटी देखा था कि कितना इसमय कीज़ किया जा सकता है, उसी तरह से हमारा जो नाइट्रस åकसाइड है वो साथ सक्षाट यानि सीवन सिटल पी एस पर पर प्रेसर पर हमारा यह टैप सीलेंडर में फैंटने नडर लीटर नाइटर सोक्साइट इस्टोर किया जा सकता है तो इस चीज अप याद कर लीजे कम्पिटिटिव एक्जाम में यह कोशन जरूर आते हैं इसके बाद नेक्स्ट हमारा एड़ांटेज़ जानी की नाइट्रस अक्साइड का एड़ांटेज है तो यह सरी सिफिस्ट एनस्थेटिक सेसे जो है पेसिन को ज्यादा दिखकत नहीं होगा और बहुत ही सही है ठीक है इसका SMELL भी सही है ठीक है यह हमारे respiratory mucosa को यानि हमारे lungs के जो भी lining है उसको यह ज्यादा irritate नहीं करेगा वहाँ दिक्कत नहीं कौज करेगा और फिर blood pressure भी कम नहीं होगा इसके कारण कोई भी anesthesia related complication नहीं होगा नहीं BP कम होगा नहीं irritation होगा respiratory mucosa में इसका अच्छा इसमेल भी है और यह सेफ है चीक है अब इसका अगर disadvantages देखा जाएं मैंने कि इसके खामिया यानि हानी देखा जाए तो इफ यूज्ट अलॉन डियर इनडेक्वेंट मसल रिलेक्सेशन अगर इसको अखेले राही जब हम लोग प्लड करते हैं तो उस टाइम में शुरुआत में क्या हो सकता है कि बलड प्रेशर बढ़ सकता है हमारे हर्ट में बढ़ोतरी हो सकती है ठीक्डिया इनस्थेटिक रिस्पोंस में भी पूर इन-पर्संस addicted टो नर्कोटिक्स यानी कि एनस्थेटिक बहुत मख़ने को है hon in न पुरुप स्पेंट यरे था यॉश्ट ही यह से उपकुर दे। नहीं होगा वह क्यों पय। अज़ने वर यफ़्श दिलिवर कर रहे हैं कोई गयस डिलिवर करै उतना अच्छा नहीं कर पाता है कि शीजरा फुझा से पैंज Okay तो उसमें जो इनका रिस्पोंस होता है इसी तरह से अब इस वीडियो को यहीं पैंड करते ही और अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब में किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए ताकि आपको सारी लेटेस्ट वीडियो के अगर वीडियो आपके लिए अच्छी लगती है आपको तो प्लेज लाइक और सेयर कर दिया करें और कमेंट कर दिया करें